मैं जानता हूँ कि मेरी मंजिल मेरे पंखों की उड़ान से बड़ी है, कि मैं जानता हूँ कि मेरी मंजिल मेरे पंखों की उड़ान से बड़ी है, लेकिन मेरे हौसले कहते हैं कि वो मंजिल भी कुछ खास है जो तेरे सामने खड़ी है। नमस्कार साथियों, राम राम, खम्मा घणी, स्वागत है आप सभी का LEHAR CLASSES पर। संघर्ष अभी जारी है, सपने होंगे सच। और एक बार फिर से आप सभी के बीच में खुशी की लहर आ चुकी है। जी हाँ, बीएसटीसी के बारे में जो आपको इंतज़ार था, 25 दिसंबर जो हमने टारगेट माना था कि 25 दिसंबर तक अगर बीएसटीसी का नोटिफिकेशन नहीं आएगा तो हम ज़रूर कुछ करेंगे, लेकिन अब वो चीज़ आ चुकी है। बीएसटीसी की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, 21 दिसंबर है ना आज, तो, तो आ गया नोटिफिकेशन। और नोटिफिकेशन में क्या कहा गया है देखिएगा, बात करते हैं उसके बारे में। डीएलएड कॉलेजों की सीटों में बढ़ोतरी कर दी गई है। खुशखबरी है आपके लिए, सीटें बढ़ गई है, सीटों के अंदर बढ़ोतरी हुई है। 10 कॉलेजों को मान्यता मिली है और उन 10 कॉलेजों के अंदर होकर टोटल 950 सीटें हैं। 10 कॉलेजों में कितनी सीटें? 950 सीटें हैं। 950 सीटें आपकी बढ़ चुकी है दोस्तों। पहले 24,720 सीटें थी, अब 950 और हो गई है। आप मान लीजिएगा यहाँ पे आपकी सीटें हो गई है 25,670, तो 25,670 सीटें आपकी हो गई है। तो इन सीटों के बढ़ने से एक फ़ायदा ये हुआ, ज़्यादा बच्चों को एडमिशन मिलेगा, और जब ज़्यादा बच्चों को एडमिशन मिलेगा तो कट ऑफ है वो आपकी क्या रहेगी, डाउन रहेगी, कम आएगी। अब ओबीसी में जो बच्चा जिसके 385 नंबर थे और जो सोच रहा था कि मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, मैं क्या करूं, अब आपका सिलेक्शन भी कंफर्म हो जाएगा। और फीमेल में हो सकता है ये 370 के आसपास जाए। हालांकि मैं थोड़ा और भी एनालिसिस करके मैं कहाँ पे किस एरिया में कॉलेजें बड़ी है, क्या है, कैसा कुछ है, सारा कुछ बता के एक वीडियो और अलग से बताऊंगा जिसमें आपको फाइनल कट ऑफ के बारे में बताऊंगा। तो फिलहाल देखिए न्यूज़ वगैरह क्या है इसको पढ़ते हैं, counseling कब से होगी, क्या डेट वेट घोषित की गई है, counseling दोबारा होगी या नहीं होगी, इन तमाम चीज़ों पर बात करते हैं। तो देखिएगा, नए कॉलेजों उनमें अभ्यर्थियों को इसी सत्र से मिलेगा प्रवेश का मौका। डीएलएड कॉलेज की सीटों में बढ़ोतरी, 10 कॉलेजों को मिली मान्यता, इनमें 950 सीटें हैं, 950 सीटें आपकी बढ़ चुकी है। देखिएगा, प्राथमिक शिक्षा से शिक्षक बनने ये कुछ नहीं है, ठीक है। यहाँ से देखिएगा, प्री डीएलएड परीक्षा 2022 की counseling में शामिल करने के निर्देश दिए गए 10 कॉलेजों को, ठीक है। राज्य के 4 जिलों में संचालित इन 10 कॉलेजों में 950 सीटें हैं। इस सेशन के लिए राज्य के 10 डीएलएड कॉलेजों को मान्यता दी गई है, सीटें भी आवंटित कर दी गई है। इनमें से एक कॉलेज को छोड़कर बाकी सभी में 100 है, मतलब 9 कॉलेज हैं उनमें तो 100 100 900 और एक में 50 है, तो 950 सीटें हो गई। ये कॉलेज कहाँ कहाँ के हैं देखिएगा, वो भी बात करते हैं। तो नए कॉलेजों में जयपुर के 4 कॉलेज हैं, 4 तो जयपुर के हैं, 3 झालावाड़ के हैं, 2 सीकर के हैं, एक चूरू का है। इन कॉलेजों को मान्यता मिली है। सीकर, झालावाड़, जयपुर और चूरू के कॉलेज जुड़े हैं। और विभाग की ओर से 3 दिसंबर को counseling का प्रोसेस पूरा कर दिया गया है, लेकिन अभी भी कॉलेजों का आवंटन है वो नहीं हुआ था, तो इनको वापस काउंट जोड़ दिया गया है। और अब क्या होगा आगे, 365 कॉलेजों में 24,720 सीटों पर प्रवेश के लिए counseling प्रक्रिया 90,000 बच्चों ने कराई है। और दिसंबर तक, ये तीन दिसंबर तक काउंसलिंग चली थी, एडमिशन के बाद विकल्प भरा है और दिसंबर के बाद अंतिम सप्ताह में जनवरी में संभावना। देखिएगा मैंने आपको क्या कहा था कि अब कॉलेज में अगर सीटें बढ़ती है ना तो फिर आप काउंसलिंग का रिजल्ट भूल जाओ। वो आप जनवरी, मैंने कहा था कि जनवरी 2023 याद रखो, फिर अगर सीटें बढ़ती है तो ठीक है, कुछ नोटिफिकेशन आएगा दिसंबर में तो। तो देखिएगा सीधी बात इन्होंने कर दी कि इनको नए कॉलेजों को शामिल करने के बाद अभ्यर्थियों को कॉलेज का आवंटन है तो दिसंबर के अंतिम सप्ताह, ये बिल्कुल एकदम झूठी बात है, जनवरी में मिलेगा। कब मिलेगा? जनवरी में होने की संभावना है। तो जनवरी में आपको अब कॉलेज का रिजल्ट आएगा। अब काउंसलिंग दोबारा होगी एक बार, जिनको भी नई कॉलेजें भरनी होगी उनके लिए सबके लिए दोबारा होगी। आपकी जो भी कॉलेज भर के आपने लॉक कर दिया था वो अपने आप अनलॉक हो जाएगा। सभी की कॉलेज अब अनलॉक हो जाएगी। जो बच्चे कह रहे थे ना कि मेरे को कॉलेज चेंज करनी, मेरे पहले वो भरनी थी, ये भर दी, वो भर दी, गलती होगी, सबकी कॉलेजें अब अनलॉक हो जाएगी। पूरा हर बच्चा, नब्बे हज़ार बच्चों ने काउंसलिंग कराई, नब्बे हज़ार बच्चों की कॉलेजें अनलॉक हो जाएगी। जिसको जिस प्रकार से कॉलेजें भरनी है वो दोबारा से भर सकते हैं। फीस एक रुपया भी नहीं लगेगी, वही आपकी तीन हज़ार रुपये फीस जो पहले लगी है उसी से काम चल जाएगा। तो हाईकोर्ट के निर्णय के बाद शामिल हुए इस नए कॉलेजों को काउंसलिंग की प्रक्रिया में शामिल करने के लिए शिक्षा विभाग को संशोधित शेड्यूल जारी करना होगा। दोबारा से संशोधित शेड्यूल जारी होगा। नए और पुराने सभी अभ्यर्थियों को नए कॉलेज में प्रवेश का विकल्प देना होगा। हाईकोर्ट ने स्पष्ट कहा है कि जिन्होंने नब्बे हज़ार ने काउंसलिंग करवा दी है ना, इनकी तो कॉलेजें अनलॉक करो, इनको संशोधन करने का मौका दो। साथ साथ में अभी तक जिसने काउंसलिंग नहीं कराई है, जैसे कोई पीछे रह गया, जिसको लगा कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, नंबर कम है, काउंसलिंग नहीं करवा रहा हूँ, तो वो अब नया बच्चा भी अब वापस से काउंसलिंग करवा सकता है। ये बहुत अच्छी बात है। तो अब ये नब्बे हज़ार की संख्या एक लाख बीस हज़ार के आसपास वापस से क्या है, जा सकती है। तो किसने अगर काउंसलिंग नहीं कराई, कोई पीछे भी रहा है तो वो भी काउंसलिंग दोबारा करा सकता है। बाकी आप कॉलेजें भी दोबारा आप चयन कर सकते हैं, दोबारा कॉलेजें भर सकते हैं, ठीक है। जयपुर, चूरू, झालावाड़ और सीकर के दस कॉलेजों को शिक्षा सत्र दो हज़ार बाईस तेईस की काउंसलिंग प्रक्रिया में शामिल करने के निर्देश प्राप्त हुए हैं। इस संबंध में प्रक्रिया अपनाई जा रही है। जल्द ही अभ्यर्थियों को कॉलेजों का आवंटन किया जाएगा। ये जो ससुराल गई हुई थी मैडम, वो क्या है, वापस आ चुके हैं आपके यहाँ। कमेंट कर रहे थे ना कि नीरू भारद्वाज मैम वो ससुराल चले गए हैं क्या, काउंसलिंग का आवंटन नहीं कर रहे हैं। तो देखो ससुराल भले गए कहीं गए, आपको उन्होंने कह दिया है कि नए काउंसलिंग की प्रक्रिया क्या है, जल्दी अपनाई जाएगी और जल्दी आवंटन किया जाएगा। तो ये है भाई आपके सीटें बढ़ गई है। आज तो लड्डू पेड़े खाओ और आराम करो आप। 950 सीटें बढ़ी है तो कट ऑफ पे इसका काफ़ी असर पड़ेगा, काफ़ी कट ऑफ नीचे जाएगी, कितनी क्या जाएगी वो देखिएगा। यूँ एकदम भावुकता में आके बताना उचित नहीं रहेगा, उसके लिए थोड़ा कुछ सोचेंगे समझेंगे, उसके बाद आपको बता दिया जाएगा। और रही बात काउंसलिंग आपकी दोबारा होगी, दोबारा से शेड्यूल जारी होगा, दोबारा आप कॉलेज भर सकते हैं। जिसने पिछली बार काउंसलिंग नहीं कराई वो भी अब की बार काउंसलिंग करवा सकता है, काउंसलिंग में ऐड हो सकता है। और ये चीज़ थी जो मैंने आपको यहाँ पे क्या है बता दी है। उसके बाद अगर मैं और भी बात करूँ तो देखिएगा आपके और भी कई सारे सवाल होंगे, क्या होगा, कैसे होगा, कब तक लिस्ट जारी हो जाएगी। तो अब देखिएगा ये कॉलेजें जुड़ी है तो अब लगभग तेईस तारीख के आसपास, तेईस या चौबीस दिसंबर के आसपास नोटिफिकेशन आ जाएगा। काउंसलिंग दोबारा से स्टार्ट होगी। ये काउंसलिंग पाँच दिन चलेगी, तो लगभग अट्ठाईस से उनतीस दिसंबर तक, यानी कि दिसंबर आप पूरा इस काउंसलिंग के अंदर चला जाएगा। और जनवरी में पाँच सात जनवरी के आसपास क्या है आपको लिस्ट है वो आ सकती है, फर्स्ट लिस्ट। तो इतना आपको क्या है सब्र करना पड़ेगा, धैर्य करना पड़ेगा और धीरज के आगे जीत है। आपने इतने दिन धैर्य रखा तो साढ़े नौ सौ सीटें बढ़ी है। मैं तो कहूँ महीने भर और बैठ जाओ यार, पंद्रह सौ के आसपास बढ़ जाती, उन टाबरों का भला हो जाता जिनका नंबर नहीं आता। तो धैर्य रखो और अच्छे से बैठे रहो, हैं, धीर धर धीर धर तो धीर होना धीर धर, ये लक्ष्य है विकट बढ़ तो लहर लहर को चीर कर। तो भाई सीटें बढ़ गई है साढ़े नौ सौ, ये बड़ी अच्छी बात रही है। और, और भी आपकी कोई अगर क्वेरी वगैरह हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। जो भी साथी चैनल पर नया आया है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद पास में आपको घंटी वाला आइकन मिलेगा, उसको ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि आने वाली हमारी प्रत्येक क्लास की सूचना आप तक को पहुंच सके। और हम चलते हैं, मिलेंगे अगली किसी न्यूज़ नोटिफिकेशन या क्लास में। तब तक खुश रहिए, अच्छे रहिए। जय जय राजस्थान, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।